दोस्तों, इसराइल और ईरान के इस जंग से भारत के लिए भी एक बड़ा सबक यहाँ पर तैयार हो गया है। हालांकि ईरान के हवाई हमलों को अपने Iron Dome से विफल कर दिया। दरअसल ईरान ने लगातार 300 से अधिक ड्रोन और मिसाइलें इसराइल के ऊपर दागी, जिनमें से 99% यानी कि 99% जो हमले थे उन्हें नाकाम इसराइल के द्वारा कर दिया गया। ऐसे में ये कहा जा रहा है कि इस तरीके के एयर डिफेंस सिस्टम की जरूरत अब पूरी दुनिया के सामने आ गई है। इसराइल के पास आप सब जानते हैं कि कई एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम्स मौजूद हैं। दोस्तों, भारत को भी इसराइल की तरह पाकिस्तान और चाइना दो मोर्चों से खतरा पूरा बना हुआ है। ऐसे में भारत की क्या तैयारी है, क्या भारत भी इस तरीके के हमलों का जवाब दे सकता है, ये बात हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाती है। दोस्तों, भारत के मिसाइल डिफेंस के कई कंपोनेंट्स इजरायली मूल के हैं, जिसमें कि ग्रीन पाइन रडार का एक वेरिएंट है जो कि इजराइल के एरो मिसाइलों को दुश्मन की मिसाइल लॉन्च का पता लगाने में मदद करते हैं। इसका इस्तेमाल भारत की जो बीएमडी यानी कि बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रणाली है उसके हिस्से के रूप में किया जाता है। एलआरसैम और एमआरसैम दोनों को भारत और इसराइल ने मिलकर तैयार किया है, जो कि सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल सिस्टम्स है। यही नहीं, इसके अलावा जो कोलकाता और विजाग क्लास के हमारे डिस्ट्रॉयर्स हैं उन पर एमएफ स्टार रडार भी इसराइल का लगा हुआ है। इसके अलावा आईएनएस विक्रांत में भी एमएफ स्टार लगाया गया है। भारत के पास मौजूद जो स्पाइडर सैम सिस्टम है वो भी इसराइल का है। इसके अलावा भारत के पास Russian S four hundred defence system भी है। और यही नहीं, भारत ने आकाश एयर डिफेंस सिस्टम का एक पूरा डिफेंस नेटवर्क भी शामिल किया है, जिसमें कि कुछ इजरायली मिसाइलें हैं, सेंसर्स हैं और सिस्टम भी शामिल है। दरअसल दोस्तों, भारत ने बैलिस्टिक मिसाइल हमलों से बचने के लिए अपनी तैयारियां कारगिल जंग के बाद शुरू कर दी थी, क्योंकि चाइना और पाकिस्तान से बैलिस्टिक मिसाइलों का खतरा भारत के लिए बना हुआ है। दरअसल ये एक डबल लेयर प्रणाली होती है जिसमें कि दो जमीन और समुद्र आधारित इंटरसेप्टर मिसाइलें शामिल होती है। इसमें ऊंचाई पर दुश्मनों की मिसाइलों और विमानों को मार गिराने के लिए पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम यानी कि पैड मिसाइल और कम ऊंचाई पर मौजूद लक्ष्यों को खत्म करने के लिए एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम शामिल होता है। भारत के पास ये टू लेयर यानी कि दो स्तरीय ढाल मौजूद है, जो कि 5000 किलोमीटर दूर से लॉन्च की गई किसी भी आने वाली मिसाइल को रोकने में पूरी तरीके से सक्षम है। और इस सिस्टम में early warning and tracking radar लगा है, जिसके साथ कमांड और कंट्रोल पोस्ट का एक ओवरलैपिंग नेटवर्क भी होता है। पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम की बात करें तो इसमें एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल होती है, जिसे कि एक्सो एटमॉस्फेरिक के बाहर आने वाले बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए तैयार किया गया है। इसकी ऑपरेशनल रेंज 300 से 2000 किलोमीटर है। अधिकतम अवरोधन की ऊंचाई है 80 किलोमीटर। मैक 5 की अधिकतम गति के साथ पैड मीडियम रेंज के बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराने के लिए काफी है। इसके अलावा एडवांस एयर डिफेंस मिसाइल यानी कि एड, ये एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल है जो कि 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर एंडो एटमॉस्फेरिक में आने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों को रोकने के लिए डिजाइन की गई है। ये उन टारगेट्स के लिए होती है जो किसी भी तरीके से हमारे पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम को पार कर जाते हैं, यानी कि ये सेकंड लेयर है जो कि पैड को सपोर्ट देती है।
एट की ऑपरेशनल रेंज है 150 से 200 किलोमीटर और इसकी अधिकतम स्पीड है मैक 4.5। यही नहीं, भारतीय सेना और भारतीय वायुसेना दोनों के पास अलग अलग प्रकार की प्रणालियां हैं। इनमें मुख्य रूप से सतह से हवाई मार करने वाली मिसाइलें जैसे कि Akash SAM, S एक सौ पच्चीस Pechora, Spider air defence system शामिल है। एस एक सौ पच्चीस पेचोरा सोवियत मूल की सतह से हवाई मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है। इंडियन एयरफोर्स के पास करीबन इसकी 25 स्क्वाड्रन्स हैं। इसकी 20 किलोमीटर की प्रभावी रेंज है। और आकाश के बारे में तो आप सब जानते हैं कि ये मध्यम दूरी की मोबाइल सतह से हवा मार करने वाली मिसाइल रक्षा प्रणाली है जिसे डीआरडीओ ने तैयार किया है। यह मिसाइल 45 किलोमीटर दूर 18,000 मीटर की ऊंचाई पर किसी भी विमान को निशाना बना सकती है। साथ ही ये क्रूज मिसाइलों और हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों के साथ अन्य कई हवाई खतरों को बेअसर कर सकती है। हर बैटरी चौंसठ लक्ष्यों को ट्रैक करती है और उनमें से बारह पर हमला कर सकती है। स्पाइडर की बात की जाए तो ये इजरायली छोटी और मध्यम दूरी की मोबाइल वायु रक्षा प्रणाली है जिसे कि राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम ने इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ मिलकर तैयार किया है। स्पाइडर भी एक त्वरित प्रक्रिया वाली सतह से हवाई मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है जो कि किसी भी विमान, हेलीकॉप्टर और यूएवी को निशाना बनाने में सक्षम है। बराक एट ये एक लॉन्ग रेंज की surface to air missile system है जो कि एक इंडो इजरायली सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और ये प्रणाली भी एंटी शिप मिसाइलें, हेलीकॉप्टर्स और यूएवी को खत्म कर सकती हैं। इसके अलावा बैलिस्टिक मिसाइलें, क्रूज मिसाइलें और फाइटर जेट्स को भी मार गिरा सकती हैं। इसके अलावा भारत के पास टू के वन ट्वेल्व कूप भी मौजूद है, साथ ही नाइन के थर्टी थ्री ओसा ए के भी मौजूद है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों। अगर भारत के साथ ऐसी सिचुएशन आती है तो भारत आसानी से इनका मुकाबला कर सकता है। तो भारत की तैयारियां पहले से ही पूरी हैं।